हर्यों नमो नारायना भक्तों श्री तुलसी दास्टी राम चरित मानस में भग्वान श्री हरी विश्नु द्वारा अपने भक्तों को दिये आश्वाशन के विशे में यह कह गए है कि जब जब होई धर्म की हानी बारही असुर अधम अभिमानी तब तब धर प्रभु विविद सरीरा भरही दयानि दी सज्जन पीरा अर्थार जब जब धरा पर पापों का बोज पड़ेगा तो मैं भिन भिन अवतार धर कर धर्ती पर आता रहूंगा और पाप ताप संतापों से सब कर रक्षन करता रहूंगा और श्री हरी ने अलग अलग युगों में अवतार धर कर अपने इस बादे को सैदेव निभाया है वक्तों तो आईए आज उनी श्री हरी भगवान के दस अवतानों की ये पावन गाथा आपको सुनाने जा रहा हूं तो बोलिए भगवान श्री हरी विश्नु नारायन की विश्नु अबतारों की गाथा पावन बड़ी महान है इन अबतारों का बढणन तो करते वेद पुरान है अबतारों का बढणन तो करते वेद पुरान है करते देद पुराल है विश्णू अब तालों की गाथा आईए भक्तों भगवान श्री हरी विश्णू के पहले मत्से अवतार की कथा सुनाता हूँ भक्त जनों भगवान श्री हरी जग पालन हारी है अतह ब्रह्मान की रक्षा है तू वेदों को बचाने है तू दैत्य है ग्रीव का अंत करने है तू भगवान श्री हरी ने अपना पहला मत्से अवतार धारन किया साथ की साथ वेवस्वत्मनू सप्त रिचीगण और सारे जीव जन्तों को प्रथम प्रले के प्रलाप से बचाने है तू श्री हरी ने मत्स अवतार धारन किया तो बोलिये मत्से अवतार की भक्त जनो श्री हरी ने अपना धूजा अवतार कूर्म अड़्थात कचुए का धारन किया सागर मन्थन के समय धैत्य और दानव मंदराचल परवत को मत्नी और वासू की नाग को नेती बना कर मन्थन को तैयार थे तब श्री हरी ने पूर्म रूप धरकर मंदराचल परवत को अपनी पीट पर धारण किया और सागर मंतन संपून करवाया तो बोलिए पूर्म हवतार की पृत्वी को प्रलै से बचाने मास्य अवतार को धार लिया रिशी मनू और सप्त रिशीगन वेदों का अधार किया दूजा रूप फिर कूर्म का धारा पीट पे गिरी उठाया था सागर मंथन के कारज को फिर संपून कराया था दोनों अवतारों के चर्णों हाँ दोनों अबतारों के चर्णों करते हम पर नाम है इन अबतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा आवन बड़ी महान है इन अबतारों का वर्णन तो करते वेध पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा भक्त जनो एक बार दैत्य हिर न्याक्ष के आतंक से सारी स्रिष्टी काप रही थी वो इतना शक्ती शाली हो गया था कि धर्ती माता को बंदी बना कर समुद्र के नीचे ले गया तब सभी देवी देवता श्री हरी विष्णू की शरण में आये और उनकी प्राठना पर श्री हरी ने वरा अवतार धरन किया उसी अवतार में प्रभू ने दैत्य हिर न्याक्ष का अंत किया और धर्ती मातो अपने दातों के मध्य पसा कर बचा कर ले आये तो बोलिए बरा अवतार की अपने चोथे नरसिंग अवतार में भगवान विश्णू ने दैत हिरन्याकश्चप का अंत किया और अपने परमभक्त प्रहलाद के प्राणों की रक्षा की हिरन्याकश्चप को बरदान प्राप्त था न तो वो जल में मरेगा न थलमिन न पृत्वी न आकाश न मनुष्य न जानवर न अस्त्र न शस्त्र से तो ऐसे में भगवान श्री हरी ने आधा नर और आधा सिंग बनकर नर सिंग अवतार लिया और अपने नाकुनों से दैते का सीना चीर कर उसका अंत किया तो बोलिये नर सिंग अवतार की वरा रूप धर के विश्नों ने हिरन्याक्ष को मारा था कृत्वी को दातों में फसा कर बवसागर से उतारा था नर सिंग बनकर भक्त प्रलाद के प्राण भी आपने राखे थे आधा नर और आधा सिंग बनते ति राज को मारे थे देवों ने दो हाथ उठा कर आँ देवों ने दो हाथ उठा कर किया तेरा दुनगान है इन अवतारों का वर्णन को करते वेद पुराण है विष्णू अबतारों की गाथा आवन बड़ी महान है इन अबतारों का वर्णन तो करते बेद पुरान है करते बेद पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा भक्तों अपने पाँचवे अवतार में श्री हरी ने वामन रूप धरा यह भगवान का पहला मनुझ अवतार था दैतिराज बली अत्यंत शक्ति शाली था परंत बहुत दानवीर भी था श्री हरी वामन रूप धर कर उसके घर भिक्षा मांगने आए और तीन पग भूमी दान में मांगी दैतिराज ने तीन पग देने की हामी भर दी तो श्री हरी ने अपनी देह बढ़ा कर दो ही पगों में सारी स्रिष्टी नाप दी तीसरा पग धरने हेतू दैतिराज ने अपना शीष सनमुक किया श्री हरी ने उसके शीश पर पैर रख कर उसे पाताल भेश कर उसे भवसागर से बार कर दिया तो बोलिये वरा अवतार की भक्त जनो श्री हरी ने छटा अवतार परशुराम रूप में धारन किया ब्रामन होकर दी उन्होंने प्रित्वी की रक्षा हेतु अस्त्र शस्त्र धारन किये और भगवान शिव का तप करके उन्होंने अमोग फरसा प्राप्त किया इसी अमोग फरसे से उन्होंने सहस्त्र भाव के सारी भुजाएं काट कर अपने परिवार की हत्या का बदला दिया और इस प्रित्वी से पापियों का नाश किया तो बोलिये परशुराम अवतार की वामन रूप धार विश्नुजी बली के सनमुक आये थे उसके शीश पे पाउं धरा और लोक पताल पठाये थे परशुराम बन अस्त शस्त को अपने हाथ उठाया था प्रित्वी से पापी और पापों दोनों को ही मिटाया था श्री हरी के अवतार ये सारे आँ श्री हरी के अवतार ये सारे करते तो कल्यान है इन अवतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है करते वेद पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा आवन बड़ी महान है इन अबतारों का वर्णन तो करते देद पुरान है करते देद पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा अपना सप्तम अवतार श्री हरी ने मर्यादा पुरुशोत्तम भगवान श्री राम के रूप में धारण किया। जब पापी रावन के आतंक से धर्ती मा खर्रा रही थी, तब अयोध्या के महराजा दशरत के यहां श्री राम रूप में श्री हरी ने अवतार लिया। और विभिन लीलाएं करते करते रावन का अंत कर पृत्वी को पापों से मुक्त किया तो बोलिए भगवान श्री राम चंदरजी महराज की अपना आठ्वा अवतार भगवान श्री हरी विश्णू ने सोलह कला संपूर्ण श्री कृष्ण के रूप में धारा और इस अवतार में पापी कंस का अंत करके धरती को पापों से मुक्त किया कालांतर में वे महा भारत के महा नायक बने और इस संसार को सत्य की राह दिखाते हुए गीता के उपदेश दिये तो बोलिए भगवान श्री कृष्ण जी महराज की जे राम रूप को धार हरी ने रावन का संघार किया अंत किया पापी का भगवन फ्रिस्ची का ओधार किया सोला कला संपून कृष्ण का आठवा अवतार लिया पापी कंस का अंत किया और धरती का सब भार हरा गीता का उपदेश सुनाया हाँ गीता का उपदेश सुनाया दिया अभैबरतान है इन अबतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है करते वेद पुरान है विष्णू अबतारों की गाथा आवन बड़ी महान है इन अबतारों का वर्णन तो करते वेद पुरान है करते देद पुरान है विश्नु अवतारों के गाथा भगवान श्री हरी ने अपने नवम अवतार में महात्मा बुद्ध का रूप धरण किया वो अपने सभी पिछले अवतारों से बिलकुल भिन्न थे बुद्ध अवतार में श्री हरी ने स्विस्टी को शांती और अहिंसा का पाठ पड़ाया तो बोलिए भगवान बुद्ध की जे और भक्त जनों अब इस घंधोर कल्यूप से पापों तापों और संतापों को मिटाने के लिए प्राणियों का उधार करने के लिए पापियों का अंत करने के लिए भगवान चृषरी विष्णू कल की रूप में शीग्रही अवतार धारण करेंगे वेद पुराण कहते हैं भगवान का ये अवतार एक बार अस्त शस्त्र फिर से धारण करेगा और नीले घोडे पर अवतरित होकर इस कल्यूख के पाप ताप संतापों का समूल विनाश करेगा तो बोलिये कल की भगवान की जेए बुध रूप में आये विष्णू चांती का संदेश दिया सत्य अहिंसा परमधर्म है बुध ने ये उपदेश दिया कल्यूख के संताप मिटाने कल की रूप में आओगे भक्त जनों को भवसागर से पार लगाने आओगे दशवतारों की गाथाएं दश अबतारों की गाथाएं चंदन कर गुणगान है इन अबतारों का वर्णन तो करते वेद पुराण है विष्णू अबतारों की गाथां आवन बड़ी महान है इन अबतारों का वर्णन तो करते वेद पुराण है करते देद पुरान है विष्णू अब तारों की गाथा